शतीस गड़ के किसानों के लिए वीडियो बहुत महतूर हैं। क्या इस बार भी कॉंग्रेस की सरकार चुनने में ही किसानों की बहतरी है या भाजपा की सरकार किसानों को जाला पाइदा देते हैं। अम आपको बताते हैं। प्रती 5 एकड 31 रुपे के मूल्य से 21 क्विंटल प्रती एकड की करीदी कर भाजपा को करने जा रही है तीन लाख 25,500 रुपे का भुपतान। वहीं कॉंग्रेस करेगी 20 क्विंटल प्रती एकड 32 रुपे के मूल्य से 3,20,000 रुपतान। भाजपा किसानों को ज़्यादा राशी दे रही है यानि भाजपा कर रही है पांच एकड में पांच हजार पांच सो रुपए का अतिरिक्त भुक्ता है वो भी एक मुष्ट वहीं कॉंग्रेस देगी तीन लाख भी सजा रुपए मिलने जा रहा है चार किस्तों में जो की भा अगर हम ब्याजपी राशी जोड़ें तो प्रती पांच एकड एक वर्ष में हर किसान को होने जा रहा है चालीस हजार रुपए का अतिरिक्त फाइदा जो की पांच वर्षों में दो लाख रुपए तक का फाइदा जो एक मुष्ट भुक्तान की वज़ा से होगा बारदा किसाने की व्यवस्था भी भाजपा करने जा रही है जो कॉंग्रेस नहीं करेगी फसल भीमा की व्यवस्था भाजपा करने जा रही है जो कॉंग्रेस नहीं करेगी किसानों के बच्चों को दो लाख की छात्र विट्टी स्कॉलर्शिप भाजपा देने जा रही है जो कॉं गुडवक्ता का भीज हाजपा देगी कॉंग्रेस नहीं देगी सीचाई और परियोजनाओं का विस्तार करे कॉंग्रेस करें कि सान सम्मान निधी जो किसानों को मोदी सरकार देती에 और कॉंग्रेस उसे मिलने नहीं देखी वह भी बाच्पा की डबल इंजन सरकार ही देगी और दो साल का बोनस जो आपका हक है उसे 25 दिसंबर को एक साथ एक मुष्ट भाजपा की सरकार देने जा रही है इसलिए भाजपा को चुनने में वाइदा नहीं पंपर फाइदा नहीं तुना भी वादा नहीं है ये मोदी की गारंटी है आज पाबत है भाईदा आज पाबत है आज पाबत है भाईदा नहीं पाबत है